Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका लोना का नमस्कार। बच्चों, आज हम पढ़ेंगे आपकी पाठ्य पुस्तक की एक जो कविता है, वो पाठ तेरह, हमारे पर्व और त्योहार। तो बच्चों, इस पाठ की नाम सुनते ही आपको पता चलता है भारत की संस्कृति के बारे में आज हम जानने वाले हैं करके, है ना? जिसे बोलने गया तो भारत त्योहार और मेलों का देश है, है ना? पूरे विश्व के तुलना में भारत में अधिक त्योहार मनाए जाते हैं। प्रत्येक त्योहार अलग अवसर के संबंधित है। कुछ वर्ष की ऋतुओं का फसल कटाई का हो तो या कुछ त्योहार वर्षा ऋतु का आगमन के लिए हम मनाते हैं, या कुछ त्योहारों को पूर्णिमा में हम पूर्णिमा का स्वागत करने के लिए मनाते हैं, या कुछ त्योहारों को भारत देश की विभिन्न भागों में अलग-अलग नामों से भी पुकारा जाता है। और कुछ त्योहार है जो पूरे भारत देश साथ मिलकर भी मनाते हैं, उसे हम कहते हैं राष्ट्रीय त्योहार कहते हैं। तो बच्चों, इस कविता में मैं आपको कुछ एक्टिविटी देने वाली हूँ। वो एक्टिविटी को भी हम एक बार देख लेते हैं। वो आपकी टेक्स्ट बुक में भी है, पेज नंबर 77, जो text book page number 77 है उसमें है। जैसे कि हमारे राष्ट्रीय त्योहार कौन-कौन से है, उनके चित्र चार्ट पेपर पर लगाओ अथवा चिपकाओ करके दिया है। चिपका कर अपने कक्षा में लगाने के लिए उन्होंने बताया है। तो पहले हम देखते हैं हमारे राष्ट्रीय त्योहारों के बारे में, ठीक है। <clears throat> ये आपका एक्टिविटी होगा। राष्ट्रीय त्योहारों को आप क्या करेंगे और कौन से कौन से राष्ट्रीय त्योहार है उसका एक अच्छे से एक चार्ट पेपर में आप चिपकाएंगे, उसके संबंधित कुछ चित्र मिलेंगे तो चिपकाएंगे, और किस दिन मनाया जाता है उतना, उतना लिखने से आपको काफ़ी है। जैसे कि यहाँ पर आप इसमें देख सकते हैं वीडियो में, जैसे कि गणतंत्र दिवस, रिपब्लिक डे ऑफ इंडिया, मतलब रिपब्लिक डे करके हम जो कहते हैं, जो 26 जनवरी को हम सेलिब्रेट करते हैं। हर साल 26 जनवरी को पूरा भारतवर्ष मिलकर सेलिब्रेट करता है। तो आप ऐसे एक चित्र मिल गया तो आपको काफ़ी है। ऐसे चित्र आप बनाकर चित्र चिपका कर एक A four size paper sheet में वहाँ पर गणतंत्र दिवस 26 जनवरी करके उतना लिखने से भी आपको काफ़ी है। तो यहाँ पर आप इसी वीडियो में आप देख सकते हैं कौन सा कौन सा एक्टिविटी आपका है करके बोल के, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो गणतंत्र दिवस मतलब क्या है? गणतंत्र दिवस भारत का एक राष्ट्रीय पर्व है, मतलब एक नेशनल फेस्टिवल है जो प्रतिवर्ष 26 जनवरी को मनाया जाता है। एक स्वतंत्र गणराज्य बनने और देश में कानून का राज्य स्थापित करने के लिए संविधान का हमने निर्माण किया था, वो 26 नवंबर को हमने निर्माण किया था। तो उसी दिन को हम क्या करते हैं, गणतंत्र दिवस के हिसाब से सेलिब्रेट करते हैं। जो संविधान दिन करके और एक है वो 26 नवंबर को हम सेलिब्रेट करते हैं, पर गणतंत्र दिवस करके हम कब 26 जनवरी को हम सेलिब्रेट करते हैं। तो बच्चों आगे हम देखते हैं हमारी और एक राष्ट्रीय पर्व है, वो है स्वतंत्रता दिवस, इंडिपेंडेंस डे, 15 अगस्त, 15 अगस्त। तो आपको सबको पता है 15 अगस्त 1947 में भारत स्वतंत्र हो गया था, अंग्रेज अंग्रेज़ों की हुकूमत से भारत स्वतंत्र हो गया था। तो प्रतिवर्ष इस दिन में भारत की प्रधानमंत्री लाल किले में ध्वजारोहण करते हैं और वहाँ पर क्या होता है, जो देश के लोगों के लिए वो संबोधित करते हैं, देश के लोगों के लिए एक मैसेज देते हैं, बात करते हैं ना। और वहाँ पर क्या होता है, हमारा तिरंगा झंडा को लहराया जाता है, है ना बच्चों। तो आप भी देखे होंगे कुछ परेड भी होता है, उन सब चीज़ों को आप देख सकते हैं। हमारी भारतीय संस्कृति को भी आप वहाँ पर आयोजित करते हैं, तो उन सब चीज़ों को आप देख सकते हैं। स्वतंत्रता दिवस पर, रिपब्लिक डे पर भी आप देख सकते हैं, गणतंत्र दिवस पर भी आप देख सकते हैं। तो हमारा तीसरा राष्ट्रीय पर्व वो है गांधी जी। मेरे हिसाब से आप सब जानते हो गांधी जी कौन है, है ना। गांधी जी हमारे राष्ट्रपिता है। उनका पूरा नाम है मोहनदास करमचंद गांधी। उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें बापू भी कहते हैं। इनके जन्मदिन को हम गांधी जयंती, 2 अक्टूबर को हम क्या करते हैं, पूरे भारतवर्ष में हम गांधी जयंती करके हम सेलिब्रेट करते हैं, हम मनाते हैं, क्योंकि उन्होंने हमको स्वतंत्रता दिलाई थी। तो इन्हीं इसीलिए उनके जन्मदिन को हम क्या करते हैं, पूरा का पूरा भारतवर्ष इनके जन्मदिन को मनाते हैं। <clears throat> तो बच्चों आपका होगा ये तीन एक्टिविटी होगा, स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस और गांधी जयंती। उसका जो डेट कब आता है और कौन से महीने में आता है करके लिखिए, और इसके संबंधित ऐसे कुछ चित्र मिल गए तो उसको आप चिपकाइए, ठीक है। चित्र चिपकाना ज़रूरी है, आपको करना ज़रूरी है, ठीक है। ये होगा आपका activity, A four size paper sheet में बनाइए और अपना नाम लिखना मत भूलिए, ठीक है। तो बच्चों आगे आगे हम चलते हैं हमारी कविता की तरफ। जैसे कि मैंने कहा है, जो भारत में रहने वाले जो अन्य अलग-अलग त्योहारों के बारे में इस कविता में हम देख सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि मैं एक बार पूरा का पूरा एक बार कविता पढ़ूंगी, उसके बाद में मैं एक्सप्लेन करते आऊँगी। तो मैं पढ़ते वक्त आप ध्यान से देख लीजिए, अक्षरों के ऊपर ध्यान रखिए। पाठ तेरह, हमारे पर्व और त्योहार। हमारे पर्व और त्योहार खुशियों का ये है भंडार। मकर संक्रांति व पोंगल या हो लोहड़ी का त्योहार, सबको अपने गले लगाकर खूब बांटते हम उपहार। हमारे पर्व और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार।
गुरु पर्व, दिवाली, ईद व होली, वसंत पंचमी हो या क्रिसमस, प्यारे प्यारे वस्त्र पहनकर खूब मनाते हम त्योहार। हमारे पर्व और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। पंद्रह अगस्त को मिली आज़ादी, छब्बीस जनवरी को बना संविधान, शिक्षक दिवस है पाँच सितंबर, चौदह सितंबर को हिंदी दिवस मना महान। हमारे पर्व और त्योहार है भारत की मान और शान। देखिए, हमारे पर्व के बारे में, हमारे त्योहारों के बारे में एक बहुत सुंदर कविता है, आपके अपनी किताब में देख सकते हैं, है ना बच्चों? तो पहले हम शुरू करते हैं। हमारी पहली पैराग्राफ वो है हमारे पर्व और त्योहार। हमारे पर्व, पर्व मतलब पर्व त्योहार दोनों का मतलब क्या है? फेस्टिवल या स्पेशल डे। जो पर त्योहार मतलब फेस्टिवल होता है, पर्व या खास दिन या स्पेशल डे करके हम कह सकते हैं। खुशियाँ, खुशियाँ का ये है भंडार। मतलब आप जस्ट इमेजिन कीजिए, आपके घर में कुछ भी फेस्टिवल हो रहा है, कुछ सेलिब्रेशन कर रहे हैं आप लोग, पर्व सेलिब्रेट कर रहे हो तो, तो क्या होगा, पूरे घर में कितना खुशहाली रहती है ना। घर में नए अच्छे अच्छे पकवाने बनते हैं, नए नए कपड़े पहनते हैं, है ना, बहुत मज़े भी करते हैं। इसीलिए बोल रहे कि खुशियों का ये है भंडार। मकर संक्रांति व पोंगल या हो लोहड़ी का त्योहार। देखिए मकर संक्रांति, देखिए मकर संक्रांति, पोंगल या लोहड़ी, ये तीनों पर्व एक ही है, जो नया क्या नया ऋतु का जो आगमन में हम मनाते हैं। जो मकर संक्रांति करके कर्नाटक या पश्चिम बंगाल में बोला जाता है, पोंगल करके तमिलनाडु में बोला जाता है, वही लोहड़ी करके पंजाबी लोग बोलते हैं। एक ही त्योहार को अलग-अलग नामों से हम पुकारते हैं। सबको अपने गले लगाकर खूब बांटते हम उपहार। ऑब्वियसली आपको पता है, जो कोई फेस्टिवल या कुछ सेलिब्रेशन के लिए क्या करते हैं हम लोग, एक दूसरे से गले मिलकर हम अपने खुशियाँ बांटते हैं और एक दूसरे को उपहार गिफ्ट देते हैं करके कह रहे हैं। हमारे पर्व और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। तो पर्वों से हमें क्या मिलती है? बहुत सारे खुशियाँ मिलती है। गुरु पर्व, दिवाली, ईद व होली, वसंत पंचमी हो या क्रिसमस, प्यारे प्यारे वस्त्र पहनकर खूब मनाते हम त्योहार। हम क्या करते हैं, गुरु पर्व जो पंजाबी पंजाबी लोग जो मनाने वाले जो त्योहार है गुरु पर्व, और दिवाली, दिवाली तो आपको पता है पूरे कर्नाटक पूरे भारत में जो मनाते हैं। ईद जो मुसलमान लोग मनाने वाले जो त्योहार है, जो होली जो रंगों का त्योहार कहा जाता है होली को, बसंत पंचमी हो या क्रिसमस जो क्रिश्चियंस लोग जो मनाते हैं, जीसस क्राइस्ट के जन्मदिन के लिए जो मनाने वाले पर्व है, जो उस दिन में क्या करते हैं अलग अलग, मतलब मैंने जैसे कही हूँ भारत देश में अलग अलग अन्य जाति के लोग रहते हैं, अन्य धर्म के लोग रहते हैं, उनका त्योहार, उनकी जो वेशभूषा अलग अलग है। उसी तरह से उनका जो फेस्टिवल, वो जो भी पर्व या स्पेशल डे को वो लोग त्योहारों को अलग अपने ही तरीके से मनाते हैं। तो प्यारे प्यारे वस्त्र पहनकर, नए वस्त्र पहनकर वो लोग खूब खुशियाँ मान मनाते हैं। हमारे पर्व और त्योहार देते खुशियाँ हमें अपार। पंद्रह अगस्त को मिली आज़ादी, पंद्रह अगस्त को मिली आज़ादी, इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ, आज़ादी मिला हमको, है ना। छब्बीस जनवरी को बना संविधान। देखिए संविधान मैंने जैसे कही हूँ फिर से ट्वेंटी सिक्स नवंबर को संविधान, पहला संविधान बना था, जिसे जिसे कानून दिवस भी, जिसे कानून दिवस के रूप में भी मनाते हैं। डॉक्टर हमारे जो डॉक्टर बी आर अंबेडकर है, एक प्रसिद्ध समाज सुधारक है या राजनीतिज्ञ है, उन्हें या न्यायवादी भी उन्हें कहते हैं, उन्होंने हमारे संविधान को बनाए हैं। शिक्षक दिवस है पाँच दिसंबर, फिफ्थ दिसंबर, जो सर्वपल्ली राधाकृष्णन की याद में शिक्षक दिवस हम मनाते हैं, है ना। पाँच सितंबर को, फिफ्थ सितंबर को क्या मनाते हैं, टीचर्स डे मनाते हैं। तो बाद में है चौदह सितंबर को है हिंदी दिवस। चौदह सितंबर मतलब फोर्टीन सितंबर को क्या मनाते हैं हम, हिंदी दिवस मनाते हैं। 1949 में क्या हुआ था, गांधी जी ने हिंदी साहित्य सम्मेलन में हिंदी भाषा को राज्य भाषा बनाने को कहा था। इस दिन संविधान सभा ने एक मत से यह निर्णय किया था कि हिंदी भारत की राजभाषा होगी करके उन्होंने तैयार किया, तैयार किया था। तो इसीलिए उस दिन को हम क्या कहते हैं, हिंदी दिवस करके हम मनाते हैं। हमारे पर्व और त्योहार है भारत की मान और शान। देखिए हमारे त्योहार क्या है, भारत की मान और शान बढ़ाती है। जो मैंने जैसे पहले कह चुकी हूँ, ऐसी अनेक तरीके के त्योहार सिर्फ आपको भारत देश में ही आपको देखने को मिलती है। पूरी दुनिया में जो विदेशी देशों देशों को कंपैरिजन किया तो हमें सिर्फ हमारे देश में, भारत देश में अलग-अलग धर्म के लोग रहते हैं, अलग-अलग भाषाएं बोलते हैं और उनके रहने का ढंग अलग है, उनका पहनाव मतलब जो वो लोग कपड़ा पहनते हैं, जो अलग-अलग तरीके से कपड़ा पहनते हैं, तो उनका रहने का ढंग अलग होता है। उसी तरह हमारा भारत देश में बहुत सारे त्योहार भी हम मनाते हैं। तो बच्चों यहीं पर आपकी ये कविताएं ख़त्म होती है। तो इसके अभ्यास कार्य एक बार मैं एक शब्दार्थ पढ़ूंगी, और जैसे कि आप टेक्स्ट बुक में देख सकते हैं पेज नंबर 75 में। पर्व, पर्व मतलब खास दिन या स्पेशल डे। वस्त्र मतलब कपड़े, क्लोथ। अपार मतलब ढेर सारी, अ लॉट। त्योहार मतलब फेस्टिवल। मान मतलब ऑनर।
आज़ादी, स्वतंत्रता, फ्रीडम, संविधान, कानून के रूप में बने नियम, कॉन्स्टिट्यूशन करके हम कहते हैं। दिवस, दिन, शिक्षक मतलब टीचर, शान मतलब प्राइड। बच्चों तो इस कविता के साथ में मैं आपको कुछ एक्टिविटी दी हूँ, फिर से दोबारा याद दिलाती हूँ। गणतंत्र दिवस, स्वतंत्रता दिवस और गांधी जयंती जो राष्ट्रीय पर्व है उसके ऊपर आपको प्रोजेक्ट बनानी है। सिर्फ उसका रिलेटेड पिक्चर्स चिपकाइए और उसका नाम और कब मनाया जाता है उसको साल आप लिखेंगे तो महीना और दिन लिखने से काफ़ी है। वो आपका एक्टिविटी होगा बच्चों। तो एक्टिविटी करेंगे आप करके क्लास के ग्रुप में पोस्ट करना ज़रूरी है और हर किसी बच्चों को अपना नाम लिखना मत भूलिए, हर एक्टिविटी के नीचे अपना नाम लिखना ज़रूरी है। तो बच्चों आशा करती हूँ आज की पढ़ाई आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। दोबारा एक बार इस वीडियो को देख लीजिए और कविता को अच्छी तरह से पढ़ लीजिए, ठीक है। धन्यवाद।